Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका English Advantage यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में मैं डिस्कस करूंगा कुछ रियल Memory Based Questions, और ये क्वेश्चंस पूछे गए थे IBPSPO pre exam में 12 अक्टूबर 2019 को। तो रीसेंट क्वेश्चंस हैं और ये लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस हैं। देखिए, लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस जिनको आप बोलते हैं उनमें कुछ नया नहीं होता है, केवल उसको फॉर्मेट थोड़ा सा चेंज उसका कर दिया जाता है या क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विस्ट करके दिया जाता है जिससे स्टूडेंट थोड़ा सा वहाँ पर कंफ्यूज हो। तो इस तरह के क्वेश्चंस को आपको कैसे करना है एक्यूरेसी के साथ, ये मैं पूरा डिस्कस करूंगा, और किस तरीके से आप टाइम बचा सकते हैं। ठीक है, देखिए टाइम एक बहुत ही क्रूशियल फैक्टर होता है क्योंकि लिमिटेड टाइम में आपको सारे क्वेश्चंस करने होते हैं। अब एक ये क्वेश्चन देखिए, after his involvement was proven to investigation. देखिए, इस तरह के क्वेश्चन जिसमें एक सेंटेंस को पांच पार्ट में डिवाइड किया जाता है, ठीक है, तो इस तरह के सेंटेंस को करने का सही तरीका क्या है कि आपको पार्ट बाई पार्ट इनको अप्रोच करना है, पूरा सेंटेंस नहीं देखना है, पहले ए पार्ट देखना है, फिर बी पार्ट, फिर सी, फिर डी, इस तरीके से आपको देखना है। और जहां पर भी आप स्पॉटिंग एरर करते हैं, जहां पर भी आप उस एरर को स्पॉट करते हैं, वहीं पर आपको रुक जाना है, आंसर लगाना है और आगे बढ़ना है। देखिए, आफ्टर his involvement, ये तो सही है, इसमें कोई गलती नहीं है। अब यहां पर देखिए, वॉज प्रूवन टू इन्वेस्टिगेशन, क्या ये सेंटेंस सही लग रहा है? क्या ये फ्रेगमेंट आपको सही लग रहा है? आफ्टर his involvement was, देखिए वॉज का मतलब क्या है कि यहां पर वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, ठीक है। His involvement was proved, उसका इन्वॉल्वमेंट जो था क्राइम के अंदर वो प्रूव किया गया किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा, ठीक है। तो जहां पर भी दूसरा व्यक्ति एक एक्शन में इन्वॉल्व हो जाता है, जिसको हम एजेंट बोलते हैं इंग्लिश ग्रामर में, कि एजेंट के द्वारा कोई काम किया गया, तो वहां पर वो पैसिव वॉइस बन जाता है, ठीक है। After his involvement was proved, after his involvement was proved, उसका इन्वॉल्वमेंट जब प्रूव हो गया तो उसको बोला गया, he was asked to resign from his post, उससे बोला गया कि अपनी पोस्ट से वो रिजाइन कर दे, ठीक है। तो यहां पर हालांकि प्रूवन भी एक वर्ड है, लेकिन प्रूवन एडजेक्टिव है, जैसे हम बोलते हैं प्रूवन आइडियाज या प्रूवन टेक्निक्स, तो प्रूवन एडजेक्टिव फॉर्म है एक्चुअली यहां पर, लेकिन वर्ब का आपको थर्ड फॉर्म चाहिए क्योंकि ये पैसिव वॉइस है, ठीक है। तो इसलिए बी पार्ट में इसमें गलती है। अब देखिए बी इसमें ये एक नया पैटर्न है, बी फर्स्ट में भी दो दिया जा सकता है, नीचे भी दिया जा सकता है, कहीं भी ये हो सकता है। तो बी पार्ट इसमें सेकंड में है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सेकंड। I hope आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। ऐसे इन क्वेश्चंस को करना है। ये रियल क्वेश्चंस हैं, ये क्वेश्चंस IBPS PO pre के रियल क्वेश्चंस हैं और सेम ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे आपके SBI PO और clerk एग्जाम में। अब यहां पर देखिए, द गवर्नमेंट इज एक्सपेक्टेड, ये सही है कि गवर्नमेंट से एक्सपेक्ट किया जाता है। गवर्नमेंट इज एक्सपेक्टेड मतलब गवर्नमेंट से ये उम्मीद की जाती है। क्या उम्मीद की जाती है कि टू इशू अ स्टेटमेंट, यहां तक भी ये सही है, ठीक है, about the ongoing investigation to the press.
इशू, इशू हम करते हैं प्रेस के लिए, स्टेटमेंट को हम इशू करते हैं प्रेस के लिए, तो प्रेस के साथ टू वर्ड भी यहाँ पर सही है, टू इशू भी यहाँ पर सही है, ठीक है। अबाउट का मतलब है रिगार्डिंग, तो ऑनगोइंग इन्वेस्टिगेशन के रिगार्डिंग, अ, ये स्टेटमेंट है। इन्वेस्टिगेशन इसमें नाउन है, ऑनगोइंग इसमें एडजेक्टिव है जो कि, जो कि इन्वेस्टिगेशन को मॉडिफाई कर रहा है। तो ये पूरा सेंटेंस सही है और इसमें आपका जो आंसर होगा वो होगा नो एरर। अब देखिए नो एरर कहाँ पर दिया है, नो एरर दिया है सेकंड पोजीशन पे, तो आपका आंसर होगा इसमें सेकंड। तो ऐसे इन क्वेश्चंस को आपको करना है, ठीक है। आपको पार्ट बाय पार्ट देखते हुए जाना है और जैसे ही जिस भी पार्ट में आपको एरर मिलती है वहीं पर आपको रुक जाना है, एरर लगाना है और आगे बढ़ना है। देखिए पीपल प्रिज्यूम्स, लोग बाग ऐसा मानते हैं, ठीक है, लोग बाग ऐसा मानते हैं। अब देखिए पीपल जो है ये, अ, प्लूरल सब्जेक्ट है, तो इसके बाद जो वर्ब आएगी वो कैसी आएगी, प्लूरल आएगी। प्लूरल सब्जेक्ट है तो प्लूरल वर्ब आएगी। अब जिसमें एस लगा होता है वो सिंगुलर वर्ब होती है, वो प्लूरल नहीं होती है। यानी यहाँ पर ये जो वर्ड है ये गलत है, ए पार्ट में आपका, ए पार्ट में गलती है। अब ए कहाँ दिया है, थर्ड में, आपका आंसर होगा थर्ड। आपको पूरा सेंटेंस पढ़ना नहीं है, यहाँ पर गलती मिल गई बस यहीं से आपको आगे बढ़ जाना है। तो इस तरीके से आप टाइम सेव कर सकते हैं। पूरा सेंटेंस तब पढ़ना है जब आपको सेंटेंस बिल्कुल भी समझ में आपको नहीं आ रहा है, लेकिन आप श्योर हैं कि यहीं पर गलती है तो फिर आपको आगे बढ़ जाना है। तो इस तरीके से आपको इन क्वेश्चंस को करना है। ये है बेस्ट टेक्निक, ठीक है। और SBI PO की वैकेंसी आने वाली है, फरवरी मा-, फरवरी में आ जाएंगी SBI PO की वैकेंसी। और मेरी पेड क्लासेस आप यदि ज्वाइन करना चाहते हैं तो थर्टी फर्स्ट जनवरी से पहले आप ज्वाइन करें। इसमें यदि आप, अ, बैंक PO का मेरा एक साल का कोर्स ज्वाइन करते हैं तो इसमें बैंक का कोर्स मैं आपको totally, uh, totally free of cost assign करके दूंगा। इस साइट से आप बैंक PO का कोर्स ज्वाइन करें और बैंक का कोर्स मैं इसमें आपको फ्री दूंगा। लेकिन ये ऑफर इकतीस जनवरी तक है, थर्टी फर्स्ट जैन तक है, ठीक है। चलिए आगे हम देखते हैं एट एडल्ट्स ओनली होराबली। अब देखिए सपोज इस तरह के सेंटेंस इस तरह से इसलिए दिए जाते हैं ताकि कंफ्यूजन हो। एट का मतलब क्या है, एट हम पॉइंट के लिए बताते हैं, तो इसका मतलब ये किसी जगह का नाम है, ये कोई पॉइंट का नाम है, ठीक है। इससे आपको घबराने की जरूरत नहीं है। देखिए at adults only horribly you can roll out of bed, put on snorkelling fins and slip right into the ocean in the deck of your over water villa. ये IBPS PO प्री का काफी अच्छा ये क्वेश्चन है और काफी स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे। देखिए यू यहाँ पर एक्चुअली एक विला की बात हो रही है जो कि पानी के ऊपर बना है ठीक है, तो वहाँ पर आप क्या-क्या कर सकते हैं, ये ट्रैवल और टूरिज्म से रिलेटेड एक सेंटेंस यहाँ पर दिया है। You can roll out of bed, आप अपने बेड से उठ के वहाँ पर जा सकते हैं। Put on snorkelling fins, fins का मतलब क्या होता है, जैसे मछली होती है, फिश होती है, उसके फिन्स होते हैं। स्नॉर्कलिंग एक, स्नॉर्कल एक डिवाइस होती है जिसको जब आप पानी में छलांग लगाते हैं, समुद्र में कूदते हैं, तो उसको अपने मुंह पर लगा लेते हैं, उससे सांस लेने में आसानी होती है, ब्रीदिंग के लिए होती है वो, ठीक है। आपने मूवीज़ में और सीरियल्स में देखा होगा, उसी को हम बोलते हैं स्नॉर्कल, ठीक है। तो वहां पर आप वो फिन पहन सकते हैं, वो डिवाइस पहन सकते हैं, and slip right into the ocean, और आप समुद्र में कूद सकते हैं। In the deck of your over water villa, मतलब पानी के, पानी के ऊपर जो आपका विला बना है उसके डेक से आप पानी में कूद सकते हैं। डेक मतलब एक छत टाइप की होती है, एक फ्लोर होता है, टॉप फ्लोर जैसे होता है, शिप के ऊपर होता है ये डेक। तो डेक से आप ओशन में कूदेंगे ना, तो right into the ocean from the deck नहीं होगा ये, यहां पर इन द डेक कहां होगा, फ्रॉम द डेक होगा। यानी डी पाथ इसमें गलत है। अब डी कहां दिया है, डी दिया है फिफ्थ में, तो आपका आंसर होगा फिफ्थ, ठीक है। ऐसे करना है इनको। अब देखिए tourism in the Maldives, Maldives से पहले द लगाते हैं <clears throat> क्योंकि ये आइलैंड है। Is a relatively recent phenomena. <clears throat> देखिए फिनोमिना का मतलब होता है घटनाएं, फिनोमिनॉन, फिनोमिनॉन होता है सिंगुलर। अब चूंकि यहां पर ए दिया है, यहां पर आप देखिए ए दिया है, तो ए का मतलब क्या है कि यहां पर जो नाउन आएगी वो कैसी आएगी, सिंगुलर आएगी। इसका मतलब बी पार्ट में आपके गलती है, ठीक है। बी कहां दिया है, फर्स्ट में, आपका आंसर होगा फर्स्ट। तो क्या ये क्वेश्चंस कठिन लग रहे हैं आपको? ये बैंक po के, IBPS PO के रियल क्वेश्चंस हैं और सेम ऐसे ही क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे sbi PO में। तो आपको बेसिक्स को समझना है और इंग्लिश सेक्शन डेफिनेटली आपके लिए किसी भी, किसी भी, आ, किसी भी रूप में प्रॉब्लम नहीं है। और इंग्लिश सेक्शन यदि आपके लिए प्रॉब्लम है बैंकिंग एग्जाम्स में, इंग्लिश में आपका कम स्कोर बन रहा है, तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, लिख के बताइए कि क्या प्रॉब्लम आपको आ रही है, पैसेज में प्रॉब्लम आ रही है, लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस में प्रॉब्लम आ रही है, आप लिख के बताइए और मुझसे बात करिए और डेफिनेटली मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करूंगा। देखिए यहां से हम पढ़ते हैं मैनी स्मॉल फार्मर्स, यहां तक सही है। फाइंड इट हार्ड, फाइंड ये सही है, फाइंड्स नहीं होगा क्योंकि फार्मर्स प्लूरल है, फाइंड में एस नहीं लगेगा, यानी ये सही है। फाइंड इट हार्ड, बहुत सारे छोटे किसान इस चीज को कठिन मानते हैं, यहां तक ये सही है। Find it hard, find it hard to find buyers, find it hard to find buyers for their organic and fresh produce. मतलब बहुत सारे छोटे किसान को यह मुश्किल लगता है कि वो उनके, उनका जो ऑर्गेनिक प्रोड्यूस है, उनका जो फ्रेश प्रोड्यूस है, उसके लिए उनको बायर नहीं मिल पाते हैं। Find it hard to find buyers for their भी सही है। Organic and fresh produce, produce का मतलब क्या है, जो फसल होती है, जो फसल को जो उगाते हैं, जो पैदावार होती है, उसके लिए ये प्रोड्यूस वर्ड आया है। तो प्रोड्यूस वैसे वर्ब भी होती है, लेकिन यहाँ पर इसको हम नाउन की तरह यूज कर रहे हैं क्योंकि इससे पहले ये एडजेक्टिव लगा हुआ है। फ्रेश, फ्रेश क्या है? एडजेक्टिव है, इसलिए ये नाउन है यहाँ पर। तो देखिए मैं किस तरीके से लॉजिकली आपको चीज़ों को समझा रहा हूँ और यही एग्जाम में आपकी चेक होती है। ठीक है, तो ये सेंटेंस नो एरर सेंटेंस है और इसमें कोई गलती नहीं है, इसका आंसर होगा फोर्थ। ठीक है, तो ऐसे इनको आपको करना है, इसमें कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है। हालांकि ये प्री के क्वेश्चंस हैं, मेंस लेवल के भी मैं क्वेश्चंस करवाता रहता हूं और उसमें भी मैं सेम टेक्निक आपको बताता हूं। The professor asked the students, यहां तक ये सही है, टू राइट सही है यहां तक, आ रिपोर्ट, प्रोफेसर ने स्टूडेंट से बोला कि एक रिपोर्ट को राइट करें, टू सजेस्ट, देखिए यहां पर एस लगा हुआ है, ये टू के बाद वर्ब में फर्स्ट फॉर्म आएगी, यानी सी पार्ट इसका गलत है। सी कहां दिया है? सेकंड में। ये देखिए ये आंसर आ गया आपके सामने। अब देखिए यहां पर देखिए for some time now, for some time now हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में यूज करते हैं। ठीक है, इंडिया हैज बीन, देखिए प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में हम यूज करते हैं, लेकिन उसमें इसमें देखिए क्या लिखा हुआ है, India has been asked the developed nation to bear the bulk of the goals when it comes to green house emission. इसका मतलब ये है कि काफी दिनों से इंडिया डेवलप्ड कंट्री से ये बोलता रहा है कि ग्रीन हाउस गैस का एमिशन डेवलप्ड कंट्री ज्यादा करती है, करते हैं और उनको एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी। ठीक है, उनको एक बड़ा गोल बनाना पड़ेगा। तो यहां पर देखिए आस्क तो ये पैसिव वॉइस हो जाएगा, इंडिया हैज बीन आस्क्ड का मतलब तो ये हो जाएगा कि इंडिया से पूछा गया है, इंडिया से कहा गया है, जबकि सेंटेंस का कॉन्टेक्स्ट ये बोल रहा है कि इंडिया ने, इंडिया काफी दिनों से डेवलप्ड कंट्री से बोलता रहा है। ठीक है, देखिए यहां पर किस तरीके से मैं लॉजिकल रीजनिंग आपको बता रहा हूं। For some time now India has been asking, not asked. यहां पर देखिए फिर से एक एक्टिव पैसिव वॉइस का कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व हो गया है। तो यहां पर जो सही आंसर होगा आपका वो होगा बी, और बी दिया है फोर्थ में, तो इस तरीके से फोर्थ आपका आंसर होगा। आई होप आपको अच्छे तरीके से समझ में ये सारे एक्सप्लेनेशन आ रहे हैं। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिखिए और मेरे सारे वीडियो क्लासेस को आप पूरा एंड तक देखिए। मैं प्लेलिस्ट के लिंक्स भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, तो मेरे प्लेलिस्ट में जाके सारे मेरे वीडियो क्लासेस देखिए, इसी से आपकी पूरी इंग्लिश सेक्शन की तैयारी हो जाएगी। और मेरे सभी वीडियो क्लासेस को प्लीज़ शेयर आप जरूर करें अपने ग्रुप्स में। देखिए इन ए एज, अब देखिए ये कितना लंबा सेंटेंस है, लेकिन यहाँ पर देखिए एज, एज में वॉवेल साउंड आ रही है, यानी यहाँ पर क्या होना चाहिए, एन होना चाहिए।
यानी ए पार्ट में गलती है। ए कहाँ दिया है? थर्ड में। देखिए कितना टाइम लगा, मुश्किल से तीन या चार सेकंड, मैक्सिमम दो या तीन सेकंड लगे। पूरा नहीं, पूरा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। जैसे ही एरर मिलती है वहीं पर उसको स्पॉट करना है। इस तरह के क्वेश्चंस का नाम ही है spot the error. Spotting error के क्वेश्चंस हैं ये। आपको एरर को स्पॉट करना है और जैसे ही आप एरर को स्पॉट करते हैं आपको आगे बढ़ना है, क्योंकि एग्जामिनर आपसे एक्सप्लेनेशन नहीं मांग रहा है। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, there are no policies on regulatory clarity, सही है, on a on a on a lot of areas related to the development and commercialisation of AI in India. ये सेंटेंस सही है, कहीं भी इसमें कोई गलती नहीं लग रही है, इसका आंसर होगा नो एरर। तो इस तरीके से इन सेंटेंसेस को आपको करना है। और SBI PO के लिए, sbi clerk के लिए इंग्लिश और हिंदी में मैं वीडियो क्लासेस अपलोड करता रहूँगा। प्लीज़ मेरे वीडियो क्लासेस को आप लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं कोई भी डाउट या क्वेरी है, और कोई भी मेरे, मेरे, आ, मेरी तरफ से कोई भी हेल्प हो इंग्लिश सेक्शन के लिए तो मुझे प्लीज़ आप कॉल भी कर सकते हैं और कमेंट बॉक्स में लिख के भी बता सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.